नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। टिकट को लेकर टकटकी लगी हुई है नेताओं की, उन नेताओं के जिनको वाया अपने विधानसभा क्षेत्र चंडीगढ़ जाना है, यानी कि विधायक बनना है। जो विधायक बनने की इच्छा पाले हुए लोग हैं उनके लिए सबसे पहला है कि उनकी पार्टी का टिकट उनको मिल जाए। भारतीय जनता पार्टी की कल सीईसी की बैठक हो गई, हालांकि नाम कोई सामने नहीं आए, कोई लिस्ट जारी नहीं हुई। ये अलग बात है कि तमाम पोर्टल, तमाम चैनल अपनी लिस्टें जारी कर रहे हैं। तमाम लोगों के बीच में मिठाई, लड्डू, हलवा, पूड़ी के दौर चल रहे हैं कि मेरी मिल गई, मेरी मिल गई, मेरी मिल गई, लेकिन पता किसी को नहीं किसको मिल गई। मोहनलाल बड़ौली जो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष हैं, उनको बाकायदा सोशल मीडिया पर एक बीजेपी हरियाणा की तरफ से पोस्ट करना पड़ा और उस पोस्ट पर लिखा कि अभी भारतीय जनता पार्टी की कोई अधिकृत सूची जारी नहीं हुई है, कोई सूची जारी नहीं हुई। आज कुछ नेता मनोहर लाल जी के पास पहुंचे। उन्होंने मनोहर लाल जी से कहा कि देखिए साहब, हमारे तो इलाके में लड्डू बट रहे हैं, मिठाई बट रही हैं, लोग बर्फ़ी बांट रहे हैं। तो मनोहर लाल जी ने हंसते हुए कहा कि भैया आप भी बांट दो, आपको किसने रोका है। वैसे आपको बताऊं कि जो टिकट की टिकटिक होती है या टिकट की टकटकी होती है, टिकटिक और टकटकी दोनों का बराबर मान लें। टिकटिक तो घड़ी की होती है और टकटकी घड़ी लगाई जाती है, देखा जाता है कि भैया कब आएगी। देखते होंगे ना आप, देखते हैं लोग कि कब आएगी, कब मिलेगी, वो घड़ी कब आएगी नज़दीक। खैर, चंडीगढ़ पहुंचने के लिए यानी कि विधानसभा में पहुंचने के लिए दो रास्ते हैं। जो पॉलिटिकल पार्टियों के कार्यकर्ता हैं उनको अपनी पार्टियों से आस होती है कि पार्टी उनको अपना नुमाइंदा बनाए, अपना प्रत्याशी बनाए, वो चुनाव मैदान में उतरे, चुनाव जीतें और विधायक बने। और दूसरे वो लोग होते हैं कि जिनको जब टिकट की आस खत्म हो जाती है तो फिर निर्दलीय तौर पर अपना झंडा डंडा लगा करके मैदान में उतरते हैं या फिर पाला बदल कर किसी और का झंडा डंडा ले आते हैं। मैं आपके साथ इस वीडियो में एक विशेष चर्चा में हूं दोस्तों, क्योंकि जहां टिकट जरूरी है तो वहीं पॉलिटिकल पार्टीज के लिए होता है कि वहां का जाति और धर्म का समीकरण क्या है, आंकड़े क्या हैं, किस लिहाज से, किस अनुमान से कैंडिडेट उतारे जाएं। मैं आपके साथ मौजूद हूं हथीन विधानसभा को लेकर के। बिना भूमिका के आपको बता दूं कि हथीन की विधानसभा एक ऐसी विधानसभा है जहां पर लगभग छियालीस सैंतालीस परसेंट मेव मुस्लिम मतदाता हैं और लगभग तिरपन चौवन परसेंट हिंदू मतदाता हैं। आप इसको पचपन पैंतालीस भी कर सकते हैं कि 45 परसेंट लगभग अप्रॉक्स मेव यानी कि MINORITY है और लगभग पचपन परसेंट पैंतालीस परसेंट MINORITY और लगभग पचपन परसेंट MAJORITY यानी कि हिंदू समाज के लोग हैं।
congress पार्टी में मंथन का दौर है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से तय है कि कोई जो कैंडिडेट आएगा वो MAJORITY का आएगा, हिंदू समाज से आएगा। नाम चल रहा है मनोज रावत का वहाँ पर, और भी कोई अगर नाम आया तो भी आप मान करके चलें कि हिंदू समाज से आएगा। लेकिन congress पार्टी की तरफ से अब मंथन है कि टिकट MAJORITY को दें या MINORITY को दें, यानी कि टिकट अल्पसंख्यक को दें या टिकट बहुसंख्यक को दें, टिकट मुस्लिम मेव समाज में दें या फिर टिकट हिंदू समाज में किसी जाट नेता को मैदान में ले आएं, किसी ब्राह्मण नेता को, किसी अग्रवाल नेता को, किसको लाएं। अग्रवाल का नाम यूं लेना पड़ रहा है आपके सामने कि अभी हाल ही में एक वहाँ के रोडवेज़ के, हरियाणा रोडवेज़ के जीएम रहे थे, एक Social Media Channel पर इंटरव्यू दे रहे थे अपना, तो मुझे लगा कि उनका भी जिक्र कर लें। वैसे हथीन विधानसभा में वैश्य अग्रवाल मतदाताओं की संख्या लगभग एक डेढ़ हज़ार के आसपास ही है, इवन दो हज़ार से ऊपर नहीं होगी। खैर, मैं आपसे बात कर रहा था congress पार्टी की और आपसे बात कर रहा था MINORITY या MAJORITY की। आगे बढ़ने से पहले आपको ये ज़रूर बता दें कि हथीन विधानसभा क्षेत्र के अंदर जो लोकसभा चुनाव हाल ही में हुआ 25 मई को, जिसके लिए वोटिंग हुई थी, उसमें लगभग दो लाख चौंतीस हज़ार मतदाता थे। और अब जो विधानसभा का चुनाव होना है, क्योंकि आज तक भी वोट बनाई जा रहे हैं नए, तो जो नए मतदान मतदाता होंगे उन सबको अगर मिला लें तो लगभग दो लाख सैंतीस अड़तीस हज़ार के आसपास हथीन विधानसभा क्षेत्र में वोट हो सकते हैं। अब अगर इनको जातिगत, कास्ट वाइज, रिलीजन वाइज यानी कि धर्म वाइज बांटें तो हथीन विधानसभा के अंदर लगभग जो दो लाख अड़तीस हज़ार मतदाता हैं उनमें आप माने तो लगभग एक लाख तीन चार हज़ार के आसपास मेव मुस्लिम मतदाता हैं। जो मेव मुस्लिम बाहुल्य गांवों की जो आबादी है, तादाद है, वो लगभग एक लाख सात आठ हज़ार है, जिसमें से पाँच छः हज़ार हिंदू कम्युनिटी के वोटर भी होंगे, तो लगभग एक लाख तीन हज़ार के आसपास यहाँ मेव मुस्लिम मतदाता है और वो सबसे बड़ी संख्या में मतदाता है। मेव मुस्लिम कैंडिडेट भी हैं यहाँ पर जो इलेक्शन में तैयारी कर रहे हैं, चुनाव मैदान में कूद चुके हैं। मैंने आपसे कई बार जिक्र भी किया है, वीडियो के अंत में उनके नाम भी आपके सामने लाऊंगा। यहाँ पर मेव मुस्लिम मतदाताओं के बाद यानी कि दो लाख अड़तीस हज़ार अगर हम मतदाता लगभग हैं तो उनमें एक लाख तीन चार हज़ार के आसपास मेव मुस्लिम मतदाता हैं। उसके बाद जो दूसरी बड़ी संख्या है वो है जाट मतदाताओं की, लगभग सत्तावन अट्ठावन हज़ार यहाँ पर जाट मतदाता हैं। अगर उसके बाद बात करते हैं तो फिर यहाँ पर एससी मतदाता हैं, लगभग सत्ताईस अट्ठाईस हज़ार के आसपास एससी मतदाता हैं। उसके बाद जाएंगे ओबीसी मतदाता, जिसके अंदर सैनी हैं, यादव हैं, बघेल हैं, गडरिया हैं, ये तमाम जो हैं कास्ट जो ओबीसी की, उनकी संख्या लगभग यहाँ पर पंद्रह सोलह हज़ार के आसपास है। लगभग पंद्रह हज़ार ही यहाँ पर ब्राह्मण मतदाता हैं, लगभग दस हज़ार के आसपास गुजर मतदाता हैं, लगभग पाँच हज़ार के आसपास यहाँ पर राजपूत मतदाता हैं, ठाकुर मतदाता।
इस सबको जोड़ करके जो बनता है समीकरण, लगभग 2000 यहाँ पर जो है वो वैश्य अग्रवाल मतदाता हैं, लगभग 400-500 यहाँ पर पंजाबी मतदाता हैं, और सबको जोड़ करके जो बनता है लगभग दो लाख अड़तीस हज़ार वोटर हैं। और इन दो लाख अड़तीस हज़ार वोटर्स में सबसे बड़ा जो रेशियो है वो मेव मुस्लिम समाज का है, लगभग एक लाख तीन चार हज़ार वोटर। अब मैं आपसे बता रहा था कि जाति और धर्म के आधार पर जो टिकटों का वितरण होता है, congress पार्टी की तरफ से ये बिल्कुल मंथन चल रहा है कि यहाँ पर MAJORITY को वोट अपना टिकट दें या MINORITY को टिकट दें, बहुसंख्यक को टिकट दें या अल्पसंख्यक समाज को टिकट दें। अल्पसंख्यक समाज में यहाँ पर केवल एक ही समाज है, मेव मुस्लिम मतदाता। क्रिश्चियन और सिख यहाँ पर अगर होंगे तो ना के बराबर होंगे, जिनकी गिनती आप नहीं कर सकते। और भारतीय जनता पार्टी का मैंने आपको पहले ही बताया कि उनका फंडा बिल्कुल क्लियर है कि वो जाट नेता को ही चुनाव लड़वाएंगे, चाहे वो 2009 का चुनाव था, चाहे 2014 का चुनाव था, चाहे 2019 का चुनाव था। बीजेपी यहाँ पर जाट कैंडिडेट को सामने लाती रही है। 2024 में भी मैंने आपको बताया पहले कि मनोज रावत का नाम कल जो भाजपा की सीईसी की बैठक हुई थी उसके बाद तमाम पोर्टल पर चर्चाओं में आया था, लेकिन नाम कोई भी आए, आएगा जाट कैंडिडेट का। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अगर जाट कैंडिडेट होगा तो फिर congress किसको देगी? congress की तरफ से MINORITY होगा या MAJORITY होगा? इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी यहाँ पर पहले से ही जो उनका गठबंधन है, लगभग लगभग उनका नाम डिक्लेयर तो नहीं है, उनके नाम की घोषणा तो नहीं हुई, लेकिन नाम उनका प्राथमिकता के आधार पर है और वो काफ़ी प्रचार कर रहे हैं। उनका नाम है तैयब हुसैन भीमसिका, मेव मुस्लिम समाज से दो बार चुनाव वो हार भी चुके हैं। और congress की तरफ से यहाँ तैयारी कर रहे हैं मोहम्मद इसराइल। मोहम्मद इसराइल भी पिछला चुनाव हार गए थे 2019 का। 2014 में चौधरी जलेब खां के पास congress का टिकट था, वो भी हार गए थे। और 2009 में चौधरी जलेब खान निर्दलीय विधायक बने गए थे। अब congress के अंदर बात ये चल रही है कि क्योंकि सभी लोग अपनी पैरवी करने के लिए अपनी बात करते हैं, तो जो MAJORITY वाले लोग हैं उनमें ज़्यादातर जो कैंडिडेट हैं, टिकट इच्छा रख रहे हैं, वो जाट समाज से हैं। हथीन विधानसभा एक ऐसी विधानसभा है जहां पर 20 कैंडिडेट्स ने, 20 लोगों ने अप्लाई किया congress की टिकट के लिए, और उनमें जो नंबर चल रहा है, जो नाम सबसे ज़्यादा है, वो मोहम्मद इसराइल का नाम तो मेव मुस्लिम समाज से है। हालांकि यहाँ पर मोहम्मद बिलाल भी हैं, साबिर भी हैं, इसके अलावा चौधरी अजमत खां के बेटे भी हैं, उनके पोते। ये लोग यहाँ पर टिकट की मांग कर रहे हैं, लेकिन मेव मुस्लिम समाज से लें तो सबसे मजबूत कैंडिडेट मोहम्मद इसराइल का नाम है।
जो congress की टिकट मांग रहे हैं उनमें चौधरी हर्ष कुमार का नाम है, उनमें महिपाल बंधु का नाम है, उनमें बलजीत डागर का नाम है, उनमें तमाम और भी नाम कई सारे हैं। एक महिला नेत्री है, उनका भी नाम है इसके अंदर, जिला परिषद का चुनाव लड़ी थी, जिला परिषद का चुनाव लड़ी थी सविता चौधरी, उनका भी नाम है। तो ये बहुत सारे नाम हैं जो हिंदू समाज से हैं। चौधरी हर्ष कुमार ने पिछले दिनों ही congress ज्वाइन किया था। हालांकि उनकी पिछले दिनों बड़ी चर्चाएं चली, उनकी चर्चा चली कि क्या वो congress में अगर उनको टिकट नहीं हो रहा तो क्या वो भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं। सूत्रों के हवाले से हमने भी खबर चलाई थी। हालांकि चौधरी हर्ष कुमार उसका खंडन करते हैं, वो कहते हैं ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन राजनीति है और राजनीति के अंदर ये सब कुछ चलता है। टिकट के लिए, टिकट की भागदौड़ के लिए आदमी कहीं तक भी जा सकता है। खैर, अब चौधरी हर्ष कुमार का नाम congress की टिकट के लिए अगर MAJORITY से चलता है, यानी कि जो बहुसंख्यक मतदाता हैं और बहुसंख्यक संख्यक मतदाताओं में जाट मतदाताओं की बड़ी संख्या है, इधर मोहम्मद इजराइल और इधर चौधरी हर्ष कुमार, ये दो नाम इस समय गंभीरता से चल रहे हैं। अगर अब बात आ जाती है कि टिकट किसका, टिकट का आधार क्या, टिकट किस आधार पर दिया जाए, जलेब खां के जो बेटे हैं मोहम्मद इजराइल, वो लंबे समय से congress में काम कर रहे हैं। चौधरी हर्ष कुमार अभी हाल ही में उन्होंने लगभग एक महीना पहले congress ज्वाइन किया था। congress का जो आंतरिक सूत्र है, जो congress के नीति नीति करता धरता हैं, उन लोगों का कहना है कि congress के अंदर उन लोगों पर विचार कम हो रहा है जिन्होंने कि एक साल पहले congress ज्वाइन की है। फिर विनिंग गेटिंग का फॉर्मूला भी आता है। अगर बात मैं करूं आपसे 2019 के चुनाव की, तो 2019 के चुनाव में मोहम्मद इजराइल भी कैंडिडेट थे और 2019 के चुनाव में चौधरी हर्ष कुमार भी कैंडिडेट थे। choudhary israel मोहम्मद उस चुनाव के अंदर लगभग 2200 वोटों से चुनाव हार गए थे, दूसरे नंबर पर रहे थे, और चौधरी हर्ष कुमार उस चुनाव में पिछड़ गए थे, चौथे स्थान पर आए थे। चौधरी हर्ष कुमार जननायक जनता पार्टी के कैंडिडेट थे। लोकसभा चुनाव जो अभी हुआ हाल का 2024 का लोकसभा चुनाव, इस लोकसभा चुनाव में हथीन विधानसभा क्षेत्र से congress के कैंडिडेट चौधरी महेंद्र प्रताप लगभग बावन हजार से ज़्यादा वोटों से चुनाव जीते और तभी से ही congress के लिए ये मंथन की बात है। congress के अंदर इस बात को लेकर के गंभीर मंथन चल रहा है कि किस नेता को टिकट दिया जाए। हालांकि अगर आंकड़ों में देखा जाए तो मोहम्मद इजराइल भारी पड़ते हैं, अगर आंकड़ों में देखा जाए तो MINORITY में मुस्लिम समाज यहाँ भारी पड़ता है, लेकिन अगर राजनीति के अंदर जिस प्रकार का सब कुछ चलता है उससे देख करके क्या यहाँ किसी और पर भी विचार हो सकता है, ये आम जन में इस समय चर्चा का विषय है।
आम मतदाताओं में जो राजनीति में रुचि रखते हैं उन सब लोगों में, गांव की चौपाल पर, हुक्के पर इस समय चर्चा में है कि congress हथीन में MINORITY को टिकट देगा या बहुसंख्यक समाज को टिकट देगा। अगर MINORITY को टिकट नहीं देगा तो फिर उसके साइड इफेक्ट क्या होंगे? क्योंकि फरीदाबाद लोकसभा के अंदर अगर जहां जाट मतदाताओं की संख्या सर्वाधिक है, बहुत बड़ी संख्या में है, तो फिर मेव मुस्लिम समाज को भी इग्नोर करना आसान नहीं है। हथीन विधानसभा क्षेत्र में मैंने आपको बताया एक लाख तीन चार हज़ार वोट हैं। उसके बाद में फरीदाबाद की एनआईटी सीट है, वहाँ बड़ी संख्या में लगभग मुस्लिम वोट है, पचास हज़ार के आसपास। बड़खल विधानसभा में क्षेत्र में बड़ी संख्या में वोट हैं। ओल्ड फरीदाबाद के अंदर में मुस्लिम समाज के लगभग अठारह बीस हज़ार वोट हैं, मुस्लिम समाज से जो आते हैं। पलवल विधानसभा में दस हज़ार के आसपास वोट हैं। होडल के अंदर भी आठ सात हज़ार वोट है। तो ये सबको देखते हुए बात चलती है। अगर मेव मुस्लिम समाज को इग्नोर किया जाएगा तो फिर उसका असर क्या जाएगा? जाट समाज को congress की तरफ से आप मान लें चौधरी करण सिंह दलाल का नाम तय है पलवल विधानसभा के लिए। पृथला विधानसभा के लिए जाट समाज से ही चौधरी रघुवीर सिंह तेवतिया आते हैं, उनका नाम भी लगभग तय है। और अगर कहीं कोई इफेंट बट हुआ पृथला के अंदर, हालांकि कोई उम्मीद नजर आती नहीं, जो राजनीतिक सोर्स बताते हैं वो कहते हैं रघुवीर सिंह तेवतिया कंफर्म है, लेकिन अगर फिर भी कोई इफेंट बट होता है तो भी कोई जाट समाज से नेता ही कोई आएंगे। ऐसे में कितने जाट समाज के नेताओं को congress टिकट देगा ये भी देखा जाएगा। तो ये सारे सवाल हैं, जो सवाल हैं सारे मैं आपको बता रहा था कि क्या MINORITY को इग्नोर किया जाएगा, क्या जाट समाज को टिकटें तो दी जाएंगी, दो से ज़्यादा तीन चार पाँच छः तक कहाँ तक जा सकती हैं, और अगर ऐसा होगा तो फिर समीकरण क्या बनेंगे। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या हथीन विधानसभा में congress पार्टी MINORITY यानी कि अल्पसंख्यक यानी कि मुस्लिम समाज को टिकट देगा और या फिर जाट समाज की झोली में टिकट जा सकती है? कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।